उत्राखन अपनी प्राकृतिक सुंदर्टा के लिए बेहत प्रसित है जिस कारण यहां के पाहाड परवत और नदियाक के संगम को देखने के लिए परियटक देश-प्रिदेश से यहां पहुचते हैं इमालियराज उत्राखन में ऐसे ही प्राकृतिक सुंदर्टा को समेटे हुए चिला पिथोरागर जिसकी सीमा नेपाल और चीन से लगी हुई है जो अपनी खूपसूरत खाती के लिए जाना जाता है और जिस कारण इसे मिनी कश्मीर का नाम भी दिया गया है इसकी सुंदर्टा में चार चान लगाती है पिथोरागर जिले में स्थित पंचा चूली जो की पाच चोटियों के समू का परवशिकर है इसे पिथोरागर के सिर का ताज भी मारा जाता है पंचा चूली परवशिकर है पिथोरागर जिले के सिर के ताज के रूप में प्रकृति से उपहार स्वरूप मिला है पाचो चोटियों के अपनी अनोखे त्रिबूजाकार संट्रचना के कारण पंचा चूली परवशिकर है का मुख्य अकर्शन का केंद्रव है प्रसित्य पर्यठक स्थल मुन्सयायरी और पंचाचूली के बेस कैम दारामा घाटी से पंचाचूली परवत का कभी भूल ना पाने वाला नसारा देखने को मिलेगा यहां आने वाले पर्यठक इन पलों को आनंद लेकर छूम उत्ते हैं यहां पंचाचूली परवत देखने गुजरात से पहुँची रेश्मी राणा ने कहा ऐसा नसारा उन्होंने अपनी जिन्दीगी में कभी नहीं देखा यहां की खुबसूर्ती देखकर यहीं बस जाने का मन करता है यहां का द्रस्या और सुंदर यह द्रस्या बहुत अच्छा लगता है यहां का नजरा भी बहुत खुबसूरत है यहां का फोटोग्राफी लेने का भी बहुत मन करता है जी नहीं भरता है यहां का फोटोग्राफ करने का यहां सब सुविदा करने थोड़ी चाहिए तो नस्दीक बसा हुआ एक खुबसूरत शहर है जहां से पंचाचूली परवत का खुबसूरत नजारा पिथोरागड की शान में चार चान लगाता है पंचाचूली परवत भारत के उत्राखनराज के उत्री कमाऊ शेत्र में पिथोरागर जिले में दारामा घाती में स्थित है पंचाचूली परवत पाच परवत चूटियों का समू है जिनके नाम पंचाचूली एक से लेकर पंचाचूली पाच तक के है इस चूटी की समुद्र तल सी उचाई 6,312 मीटर से 6,904 मीटर तक की है ऐसा माना जाता है कि पांड़ों ने हिमाले में विच्रन करते हुए इस परवत पर अंतिम बार अपना भूजन बनाया था इसके पांच उच्चतम बिंदों पर पांच पांड़ों ने पांच चूले बनाये थे इसलिए ये स्थान पंचा चूली कहलाता है दार्मिक ग्रंतों में इसे पंच शीरा भी कहते हैं यहां के क्रामिनों की है मान्यता है कि पाचो परवत यानि युदिश्टर, अरजुन, भीम, नकुल और सहदे पांच पांड़ों के प्रतीख है